तो काफ़ी दिनों के बाद go plus क्लासिक एडिशन लेके आ चुका हूँ आप सभी के लिए और ये जो अपडेट अवेलेबल हुआ है हमारे poco के F4 डिवाइस के लिए, जहाँ पे आपको Monet इफेक्ट देखने को मिलते हैं और काफ़ी कुछ चीज़ें। लेकिन ये रोम कैसा है, Performance कैसा है, डालना चाहिए या नहीं, सारी जानकारी मिलेगी क्योंकि इसे डाले हुए हो चुके हैं दो दिन से ऊपर। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं और आपको अच्छा लगता है तो लाइक, Subscribe और शेयर ज़रूर करें। तो आते हैं सबसे पहले सेटिंग के अंदर, जहाँ पे आपको दिखाई देता है बिल्कुल ही ए टाइप का प्रीव्यू यहाँ पे अबाउट सेशन का, जहाँ पे जो वॉल पे आप अप्लाई करोगे उसका प्रीव्यू यहाँ पे नजर आ जाएगा आपका डिवाइस और उसका बिल्ड नंबर, MIUI वर्जन वगैरह, जो कि 14.0.7, बीच में आप देखो CN लिखा हुआ है, यानी उसी पे ये रन कर रहा है। यहाँ पे स्टोरेज साइज की अगर हम बात करते हैं तो आपको देखने को मिलता है twelve point four one G B, जो कि रिड्यूस है, काफ़ी सही लगा मुझे। यहाँ पे हमारे मेंटेनर का नेम देखने को मिलता है, सपोर्टेड ग्रुप वगैरह है, डिटेल एंड इन्फो में एंड्रॉयड 13.9.1 का सिक्योरिटी पैच, स्टेबल 14.0.7, जो कि go plus क्लासिक चाइना के ऊपर बेस्ड है। और यहाँ पे आपको प्रीफ का कर्नल देखने को मिलता है और जो Monet इफेक्ट यहाँ पे है वो मुझे रियली में काफ़ी कूल लगा। और ये आप देखो कैप्सूल जैसा आपको दिखाई देता है आइकन, जो कि आपके क्लॉक के बैकग्राउंड में है। यहाँ पे आपको स्क्रीन ऑन टाइमिंग एडिशनल के अंदर मल्टी लैंग्वेज सपोर्ट, जो कि काफ़ी सही है। यहाँ पे one hundred clear speaker, floating window और मेमोरी एक्सटेंशन वगैरह आपको देखने को मिलते हैं, जो कि आप यूज कर सकते हो। ऐप्स के अंदर वही नॉर्मल से ऐप्स लॉक और बाकी अदर फीचर्स हैं। और बैटरी के अंदर यहाँ पे आपको हेल्थ और टेम्परेचर में अगर यहाँ पे नंबर होता नाम के जगह पे तो बेटर होता, बट चलो कोई बात नहीं, ऑफिशियल ऐसा ही रहता है। और यहाँ पे स्क्रीन ऑन टाइमिंग की बात करें तो वो भी यहाँ पे दिया गया है, जो कि ऑफिशियली रिमूव हो चुका है। इसके बाद यहाँ पे आपको मिलता है वही प्राइवेसी, सेफ्टी, पासवर्ड, सिक्योरिटी वगैरह, जो कि वर्किंग है। और होम स्क्रीन में यहाँ पे जो लॉन्चर यूज किया गया है वो थोड़ा एडवांस वाला है, जहाँ पे आईफोन का लुक आपको मिल जाएगा, कार्ड को छोटा बड़ा करने का है, रीस्टार्ट का है, और यहाँ पे क्लीन बटन कैसा होना चाहिए वो सारी चीज़ आप यहाँ पे सेट कर सकते हो, जो कि ये काफ़ी सही लगता है। ये इंडिविजुअल है, एक बार लॉन्चर को रीस्टार्ट मार दो, उसके बाद आपको जो यहाँ पे देखने को मिल जाएगा चेंज वगैरह, तो ये हमारा इंडिविजुअल जैसा दिखाई दे रहा है। अब उसके बाद यहाँ पे आपको दिखाई देगा ग्लोबल आइकन का, यहाँ पे आइकन के अंदर है जो स्टाइल चेंज करने का, यहाँ पे कलर बैकग्राउंड चेंज करने का है, ऐप्स आइकन वगैरह, आउटलाइन, फोल्डर इफेक्ट्स वगैरह है। ओल्ड चाहो तो विजेट सपोर्ट आप यहाँ से इनेबल कर सकते हो। यहाँ पे सर्च बार जो कि आपको देखने को मिलता है, इसके अलग अलग टाइप दिए गए हैं। और यहाँ पे रो एंड कॉलम की बात करें तो ये आपको मिलते हैं टोटल नाइन इंटू सिक्सटीन, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। New unlocking animation, double tap to lock and sleep वगैरह के ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलते हैं। तो काफ़ी कुछ चीज़ें इस लॉन्चर में आपको नज़र आता है। वहीं पे अगर हम बात करें इस नोटिफिकेशन वगैरह की, सेट वगैरह की, तो ग्रुप नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। यहाँ पे एक्सपेंड का और वेदर इन्फो भी आपको देखने को मिलता है। बाकी यहाँ पे वही सेम कॉमन से ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं, जो कि भाई सिंपल से सभी में होते हैं। वहीं पे साउंड प्रोफाइल में ज़्यादा कुछ नहीं है, वही सिमिलर से चीज़ें आपको दिखाई देगी।
और डिस्प्ले के अंदर आपका जो डार्क मोड है ये आपका प्रॉपर यहाँ पे काम करता है, यानी फिक्स किया गया, क्योंकि जो ऑफिशियल चाइना रोम है ना उसमें तो ये आपको बगी मिलता है, बट यहाँ पे नहीं है। इसके बाद यहाँ पे आपको मिलता है रिफ्रेश रेट का ऑप्शन जो कि 60, 90 और 120 है, बट मैं प्रीफर करूँगा 120 ही यूज करो, काहे को 90 और 60 पे जाओगे। बाकी यहाँ पे ए आई इंजन वगैरह आपको देखने को मिल जाते हैं जो कि आप यूज कर सकते हो। और ऑलवेज ऑन के अंदर हम इन करते हैं तो यहाँ पे थीम्ड का आइकन नहीं है, बट आप थीम स्टोर से जाकर डाउनलोड कर सकते हो। और बाकी सेम वही कॉमन ऑप्शन आपको मिलेंगे। और यहाँ पे आपको कुछ नए वॉलपेपर कलेक्शन मिल जाते हैं जो कि रियली में आपको पसंद आने वाले हैं। जैसे कि यहाँ पे GO PLUS के करीब 14 वॉलपेपर दिए गए हैं जो कि आप देखो ये लाइव वाले हैं, काफ़ी कूल देखने में लग रहे हैं और हर जगह आपको अलग-अलग इफेक्ट्स देखने को मिल जाता है। तो ये आप यहाँ पे यूज कर सकते हो अगर आपको पसंद आता है तो। यहाँ पे जो वॉलपेपर कलेक्शन है ना वो रियली में मुझे काफ़ी कूल लगे हैं और I think कि आपको भाई इनसे प्यार होने वाला है, क्योंकि काफ़ी बेहतरीन बेहतरीन कलेक्शन है लाइव के। उसका कुछ यहाँ पे एनिमी वगैरह के दिए गए हैं जो कि टोटल 55 देखने को आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। तो इनमें से मैं एक यहाँ पे यूज कर रखा हूँ। तो मर्जी आपकी है कि आप इनमें से कौन सा वॉलपेपर ज़्यादा पसंद करोगे, प्रीफर करोगे, वो आप यहाँ पे है जो यूज कर सकते हो, ठीक है। बाकी यहाँ पे वही कॉमन MIUI वाले वॉलपेपर आपको मिल जाते हैं जो कि ये भी काफ़ी अच्छे खासे कलेक्शन आपको जो दिखाई देते हैं। तो ये टोटल चीज़ें आपको यहाँ पे दिखाई देती है इस गो के अंदर। और अगर हम स्क्रीनशॉट को एडिट करने आते हैं तो यहाँ पे आपको डिवाइस फ्रेम का ऑप्शन दिखाई देता है जो कि आप ऐड कर सकते हो। और यहाँ पे जो नाम है ना ये नहीं दिखाई दे रहा है Monet की वजह से, लेकिन आप देखो यहाँ पे क्लिक करने के बाद हल्का सा इफेक्ट नज़र आ जाता है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे बस थोड़ा सा फाइल डाउनलोड होगा, स्क्रीनशॉट का जो फ्रेम आप यहाँ पे ऐड कर पाओगे। हटाओ यार, नहीं है मुझे ऐड करना है, फीचर्स काम करेगा, डोंट वरी। वहीं पर हम आते हैं अपने गैलरी के अंदर। तो यहाँ पे आप देखो सारी चीज़ें मैं डिटेल शो करता हूँ। तो चार्जिंग स्पीड मुझे सही लगा है। उसके बाद बैटरी ड्रॉप जो कि 89 के बाद मॉर्निंग में यहाँ पे 87 आता है, यानी ओनली ऑन 1% नहीं 2% का बैटरी ड्रॉप है, जो कि मैं कहूँगा कि ज़्यादा नहीं है। उसके बाद यहाँ पे आप देखो वही है सेवन आवर्स फोर्टी सेवन, यानी एट आवर्स के आसपास में 2% बैटरी ड्रॉप गया, अच्छा खासा है। एल वन का सपोर्ट आपको मिल जाता है, डिवाइस सर्टिफाइड आपको मिल जाता है। प्लस में अनटूटू स्कोर काफ़ी अच्छा खासा है जो कि 87 का है, जबकि नॉर्मली भाई थोड़ा डाउन ही रहता है। और 100 पे डालने के बाद यहाँ पे नॉर्मल सीपीयू थ्रोटल 3,09,000 मैक्स और मिनिमम में 2,25,000 जो कि थ्रोटल किया है, बट ये विदाउट गेम टर्बो का है। तो गेम टर्बो में डालते हैं यहाँ पे 3,02,000 मैक्स और मिनिमम यहाँ पे 2,72,000 और रिजल्ट थोड़ा स्टेबल आया है। उसके बाद गेम टर्बो के अलावा यहाँ पे मैंने गीक बेंच ट्राई किया तो आप देख सकते हो Poco F4 में हर बार थोड़ा डाउन साइड रहता है और वही चीज़ें यहाँ पे हमें देखने को मिलती है, जो कि ये हमारा थोड़ा डाउन साइड है, प्रॉपर नहीं है। इसके बाद मैंने गेमिंग सेटिंग चेक किया तो गेमिंग सेटिंग में कोई खास मुझे स्पेशल देखने को नहीं मिला, सेम डिफॉल्ट सेटिंग ही मिलता है। और सेकेंड डे का फिर से बैटरी ड्रॉप की बात करें तो वह है 54 के बाद मॉर्निंग में ये आता है 51, यानी टोटल 3% का बैटरी ड्रॉप दिखाई देता है। तो ये टोटल चीज़ें आपको यहाँ पे दिखाई देती है, जो कि मैं कहूँगा कि ये सही है और जो रिजल्ट आए हैं वो भी काफ़ी अच्छे खासे नज़र आते हैं। वहीं पे हम अपने कैमरे की बात करें तो यहाँ पे जो कैमरा दिया गया है वो भी आपका जो प्रॉपर काम कर जाता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती और आप इसके बेनिफिट्स भी है जो ले पाओगे।
और रही बात यहाँ पे विजेट सपोर्ट कौन सा दिया गया है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि चाइना वाला विजेट सपोर्ट का फीचर्स प्रोवाइड कर दिया गया है। तो आपको जो भी विजेट सपोर्ट चाहिए, जो भी आपको अच्छा लगता है, उसे आप सिंपल ड्रैग एंड ड्रॉप करके जो ला के यहाँ पे जो रख सकते हो। आसानी से आपको पे वगैरह या परचेज वगैरह करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये भी आपको एक एडवांटेज मिलता है। और देख सकते हो यहाँ पे फोल्डर इफेक्ट्स किस टाइप से आपको दिखाई दे रहे हैं। और फोल्डर के फीचर्स की बात करें तो यहाँ पे ओनली ऑन आपको डबल एक्सएल का मिलता है, टू इंटू वन और वन इंटू टू वाला फीचर्स नहीं दिया गया। बाकी यहाँ पे वॉल्यूम में आपको वही थोड़ा सा Monet इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे पावर मेनू ज़्यादा कुछ है नहीं, लेकिन बूट एनिमेशन कैसा है देख लेते हैं। तो यहाँ पे आपने देखा कि गो का आपको बूट एनिमेशन देखने को मिल रहा है, जो कि ओवरऑल मैं कहूँगा कि अच्छा है, कोई खास बुरा नहीं है। और जो फीचर्स वगैरह इसमें मिलते हैं वो काफ़ी हद तक सिंपल है, लेकिन थोड़े बहुत मॉडिफाइड किए गए हैं, जैसे कि Monet इफेक्ट्स वगैरह है, स्मूथनेस थोड़ा बेटर मिल जाती है, बैटरी भी आपको काफ़ी सही मिलता है, और जो वॉलपेपर कलेक्शन है वो काफ़ी लाजवाब आपको मिल जाते हैं। और अनलॉकिंग एनिमेशन देखा आपने ना, कितना अच्छा खासा देखने को मिलता है। तो डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप इस रोम के साथ जाना चाहोगे या नहीं। और हाँ, यहाँ पे कुछ एप्लीकेशन आपको एज अ ब्लोटवेयर के रूप में मिलते हैं, जिसे आप इजीली अनइंस्टॉल वगैरह है जो कर सकते हो, बट डिपेंड करता है आपके ऊपर। तो आप कमेंट करो और बताओ मुझे। और इसके पहले मैंने एक one of the best A O S P ROM का रिव्यू किया है, आपने नहीं चेक किया तो चेक कर लेना, क्योंकि वहाँ पे जो Performance रिजल्ट मिलते हैं ना, इससे भी थोड़ा बेटर देखने को हमें मिलते हैं हर एक मामले में। तो अगर आपको ए ओ एस पी चाहिए तो उस रोम को चेकआउट करो, उसे यूज करो, अदरवाइज ये या फिर मैंने आपको पहले एच टी एडिशन वगैरह दिया है, उनमें से किसी एक को पिक कर सकते हो। मैं सारी चीज़ आपके सामने रख देता हूँ ताकि आप डिसाइड कर पाओ कि भाई आपको किसके साथ जाना चाहिए और किसके साथ नहीं। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।